Medical Mike में आपका स्वागत है। पिछले कई महीनों से देश में इन्फ्लूएंजा के केस सामने आ रहे हैं। इस वायरल संक्रमण से मौतें भी हो रही हैं। हालांकि अधिकतर मामलों में लोग फ्लू से आसानी से रिकवर भी हो जाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि फ्लू से संक्रमित होने के बाद हार्ट अटैक का खतरा कई गुना तक बढ़ सकता है। यह दावा एक रिसर्च में किया गया है। शोधकर्ताओं का कहना है कि फ्लू होने के सात से दस दिन बाद दिल का दौरा पड़ने का खतरा छः गुना तक बढ़ सकता है। ये रिस्क 18 से पैंसठ साल की उम्र के लोगों में रहता है। अस्पतालों में भर्ती हुए पच्चीस हजार मरीजों पर की गई यह यह रिसर्च के बाद यह निष्कर्ष पर पहुंचे हैं। रिसर्च में कहा गया है कि जो लोग हाल ही में फ्लू से संक्रमित हुए हैं, उनको अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। इस स्टडी में अस्पताल में भर्ती हार्ट अटैक के मरीजों का डेटा लिया गया है। 2008 से लेकर 2019 तक का डेटा एकत्र किया गया है। इसमें हॉस्पिटल में एडमिट होने वाले 25,000 फ्लू मरीजों को शामिल किया गया है। रिसर्च में पता चला है कि फ्लू वाले इन मरीजों को फ्लू से संक्रमित होने के बाद तीन सौ पैंसठ दिन के भीतर हार्ट अटैक आया है। कुछ मामलों में दो बार दिल का दौरा पड़ा था। कुल पच्चीस हजार मरीजों में से करीब तीस केस ऐसे भी हैं जिन्हें फ्लू संक्रमण संक्रमण के सात दिन बाद हार्ट अटैक आया था। रिसर्च में बताया गया है कि हार्ट अटैक वाले इन मरीजों के हार्ट की आर्टरीज में ब्लड क्लॉट पाया गया था। यह क्लॉट फ्लू की वजह से हो सकता है। हालांकि रिसर्च में यह नहीं बताया गया कि क्लॉट का कारण क्या था, लेकिन आशंका जताई जा रही है कि फ्लू की वजह से मायोकार्डिटिस की समस्या हो सकती है, जिससे दिल का दौरा पड़ा है। डॉक्टरों का कहना है कि फ्लू से बचाव करना बहुत ज़रूरी है। ये भले ही एक सामान्य परेशानी है, लेकिन इसकी वजह से रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होने का खतरा रहता है, जो कुछ स्थिति में जानलेवा बन सकता है।